दिल्ली का सद्धाम अडरकेश आपको याधी होगा, ऐसा ही कुछ मामला कानपूर से देखने को मिल रहा है, जहां एक 17 साल की नाबालिक लड़की को टुकड़े टुकड़े कर चान से मानने की धमकी दिगे बता दें की कानपूर के नौबस्ता में रहने वाली 17 साल की नाबालिक लड़की को फैज नाम के एक यूवक ने शादी करने का दबाव बनाया और दबाव इतना बनाया कि लड़की के परिजन भी परिशान हो गए वहीं जब लड़की दबाव बनाने के बाद भी शादी करने को तयार नहीं हुई तो आरूपी फैज ने उसे धंकियां देना शुरू कर दी और कहने लगा कि अगर शादी नहीं की तो उसके टुकडे टुकडे कर देगा धंकी मिलने के बाद लड़की के परजनों के तो मानों होश ही उड़ गए हो जिसके बाद लड़की के परजनों ने डर के मारे फॉरण ही पुलिस को जानकारी दी पुलिस ने भी मामले की गंभीरता को देखते हुए मुकदमा दर्ज कर आरूपी के घर पर दविश दी लड़की के साथ छेड़ चाड़ करने का मामला प्रकास में इसके संब्द में थाना नुबस्ता पर पॉक्षो एक्ट के अंतरगत एक मुकदमा पंजिकृत किया गया था और इसकी अभियूत की तलास की जा रही थी इस दौरान यह तथ्यवी प्रकास में आया कि उप्त वेक कानपूर से रंजय सिंख रिपोर्ट कानपूर तक कर दो